ओम शांति। आज सेवेंथ सितंबर 2022 है और प्यारे बाबा ने हम बच्चों को कहा कि हमें ज्ञान का मनन चिंतन करते रहना है, हर्षित मुख रहना है, गंभीर और विशाल बुद्धि बन सुख का अनुभव करना भी है और दूसरों को भी कराना है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, धन कमाते अथवा संबंधों को निभाते हुए दुखों से मुक्त रहने वाले नष्टो मोहा ट्रस्टी भव। बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया नष्टो मोहा ट्रस्टी भव का। हम कर्म योगी हैं, हमें कर्म क्षेत्र पर रहना है, हमें अपने घर को नहीं छोड़ना, संबंधों को नहीं छोड़ना, हमें अपने जीवन में धन भी कमाना है, अपने परिवार का और अपने शरीर का भी पालन पोषण करना है। लेकिन जब हम इस कर्म क्षेत्र पर आते हैं तो धन कमाने की चिंता, अशांति या संबंधों में दुख का अनुभव होता है। इस दुख से कैसे मुक्त हों, इसकी युक्ति बाबा ने हमें बतलाई है कि हमें संबंधों को छोड़ना नहीं है, लेकिन संबंध निभाने हैं। संबंध निभाना अलग चीज़ है, संबंधों से आकर्षित हो जाना दूसरी चीज़ है। धन कमाना आवश्यक है, लेकिन मोहवश धन कमाना और ज़्यादा हो जाए, ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए, कुछ और लक्ष्य से कमाना, वो हमें दुख का अनुभव कराता है। तो जब हम ट्रस्टी होकर रहते हैं, नष्टो मोहा होकर अपने संबंध निभाते हैं, तो हमें कोई भी प्रकार के दुख का अनुभव नहीं होता। यदि कोई धन ऊपर नीचे हो जाए या फिर कोई संबंधी बीमार हो जाए तो हम बिल्कुल परेशान, दुखी नहीं होंगे, क्योंकि हमें याद है कि ये सब कुछ बाबा का है, बाबा संभालेगा। तो हम स्वयं बेफिक्र बादशाह की स्थिति का अनुभव करते हैं और साथ ही साथ इन वाइब्रेशंस के द्वारा हम अपनी परिस्थिति को भी ठीक कर लेते हैं। तो आज बाबा ने हमें ट्रस्टीपन का जो लेसन दिया है कि हर चीज़ नष्टो मोहा और ट्रस्टी होकर संभालो, संबंध में भी आओ और कार्य भी करो, धन भी कमाओ, लेकिन ये हमारा अटेंशन रहे कि हम लगाव से ना करें, मोह से ना करें। ओम शांति।